पथरी, Stone की प्रॉब्लम, जैसे जैसे व्यक्ति का आहार विकृत होता जा रहा है और शारीरिक श्रम का अभाव होता जा रहा है, पानी की मात्रा कम होती जा रही है, हमारी डेली लाइफ में हम पानी कम पीते हैं और तले हुए पदार्थ ज़्यादा खाते हैं, उससे पथरी हो जाती है। एक तो गाल ब्लैडर में Stone होता है, एक पेनक्रियाज में Stone होता है, एक किडनी में Stone होता है, फिर किसी को गले में और किसी को तो पूरे शरीर में कहीं पर भी Stone हो सकता है। कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है, ज्यादातर वो पथरी बन जाती है। वो कैल्शियम डिपॉजिट पेनक्रियाज में भी हो सकता है, वो कैल्शियम का डिपोजिशन वो जो है हमारी किडनी में भी हो सकता है। और कैल्शियम डिपॉजिट मैंने एक को देखा गले में पथरी हो गई, और ये तो ज्यादातर जो पथरी हो कैल्शियम से बनती है। यदि आप नियमित रूप से कपालभाति प्राणायाम करते हैं और थोड़ा तेज चलते हैं या तेज दौड़ते हैं तो आपको कभी भी पथरी नहीं होगी। आप पानी की मात्रा पूरी सेवन किया करें। गाल ब्लैडर में Stone भी बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। गाल ब्लैडर का जो Stone है वो कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने से होता है। यदि आप नियमित रूप से कपालभाति करते हैं तो आपको गाल Stone भी नहीं होगा और आपका कोलेस्ट्रॉल भी कंट्रोल में रहेगा। तले हुए पदार्थ हम ज्यादा खाने लगे और शारीरिक श्रम छूट गए, इसमें कपालभाति तो जरूर करना चाहिए, नहीं तो आपको Kidney Stone, गाल Stone अथवा पेनक्रियाज का Stone या शरीर में कहीं पर भी Stone हो सकता है। तो पानी की मात्रा का पूरा ख्याल रखें। कभी-कभी छाछ पी लिया करें, पहले थोड़ी सी खट्टी छाछ पी लिया करते थे, उसके और भी बहुत गुण हैं, उससे मूत्र रोग भी नहीं होते, वह शरीर के जो है विकास के लिए भी उसमें कैल्शियम से लेकर के दूसरे पोषक तत्व होते हैं, डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। तो छाछ का सेवन कभी कभी कर लिया करें। पहले लोग कुल्थी की दाल कभी कभी खा लेते थे, तो कुल्थी का दाल का सेवन करने से कहीं पर भी आपके शरीर में Stone नहीं होगी। और Stone होने के बाद आप कुल्थी को उबाल करके, कुल्थी का दाल एक दो चम्मच ले लिया, उसको एक पानी में उबाल करके, एक, एक गिलास पानी में उबाला, पचास ग्राम बच गया, तब सौ ग्राम बच गया, तो छान के पी लिया उसको। पथरी के लिए मूली का प्रयोग भी बहुत अच्छा होता है। पहले मूली लोग खाया करते थे, अभी भी हम सलाद आदि में उसका प्रयोग करते हैं। जो मूली का नियमित रूप से सेवन करते हैं उनको पथरी नहीं होती है। जो जौ का आटा कभी कभी खा लेते हैं, यव जो बारले जो है उसका सेवन बहुत अच्छा रहता है। पहले तो हमारे यहाँ खाने में हम जो है चना है, गेहूं है, बाजरा है, मकई है, अलग अलग तरह के अन्न खाया करते थे, वो स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। तो जौ का सेवन जो करते हैं उनको भी पथरी नहीं होती है। और पथरी की दवाई के तौर पर हम लोग यवक्षार है, मूली क्षार है, जो का मूली का क्षार बना लेते हैं, उसकी प्रक्रिया है। फिर हजरल यहूद भस्म उसमें हम डालते हैं, फिर श्वेत प्रपटी का सेवन को उसमें डालते हैं, तो इससे हम अश्मरीहर रस बनाते हैं। ये एक एक ग्राम सुबह शाम इसका सेवन कर सकते हैं। ये पथरी के लिए बहुत उपयुक्त होती है। और पथरी के लिए कुछ काढ़े होते हैं जड़ी बूटियों के, जैसे वरुण की छाल है, गोखरू है, पुनर्नवा है, पाषाण भेद है, इन सब को, को मिला करके एक अश्मरीहर क्वाथ हमने बनाया, उसका भी सेवन एक एक चम्मच सुबह शाम उसको काढ़ा बना करके पी लिया तो उससे पथरी दूर हो जाती है। एक पत्थर चटा पत्ते हो, होते हैं, वो कहीं पर भी कोई किसी भी माली से आप पूछ सकते हैं, हम भी अपने नर्सरी में उसको लगाते हैं, लोगों को सिखाते हैं, बताते हैं कि आप कैसे अलग अलग बीमारियों में अलग अलग औषधियों का, जड़ी बूटियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये पत्थर चटा के जो पत्ते होते हैं, तीन से पाँच सेवन कर लिया तो ये सभी तरह की पथरी से हमें छुटकारा दिलाता है। किसी की सात दिन में, किसी की पंद्रह दिन में, किसी के एक महीने में पथरी निकल जाती है। कपालभाति करते करते लोगों को थोड़ा सा दर्द होने लगता है, फिर वो थोड़ा पानी पीते हैं और पथरी निकल जाती है। ऐसी मैक्सिमम लोगों को हो जाता है। गाल स्टोन में भी यदि बहुत ज़्यादा गाल ब्लैडर पूरा ही भर गया है स्टोन से, तो उस समय तो फिर आपको ऑपरेशन कराना ही पड़ेगा। लेकिन प्रारंभिक अवस्था का गाल स्टोन भी कपालभाति निरंतर करने से डिजोल्व हो जाता है, क्योंकि उसका वो निकलता नहीं है, वो उसका एक दूसरा तरीका है। तो ये पथरी के लिए योग का और Ayurved का जो उपाय है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये रामबाण है, ये अचूक उसकी दवा है। आप खुद इस इन नुस्खों को अपनाएं और दूसरों को भी बताएं, जिससे कि किसी को भी पथरी के लिए ऑपरेशन कराने की जरूरत ना पड़े।